अब ये है हुक्का, हुक्का का जो बेस वाला पार्ट है। एक्चुअली ये किसी ने फाड़ दिया है अपने घर में, तो अब इसका papa बना रहे हैं flower pot, DIY flower pot इसका बना रहे हैं। तो यहाँ पे papa ने अंदर रबर डाला हुआ है और एक छेद किया छोटा सा, ताकि पानी जो है यहाँ से नीचे को जा सके। तो इस तरह से अभी इस flower pot की अभी शुरुआत हो रही है, है ना papa जी? अभी शुरुआत ही हो रही है इसकी, है ना?
हाँ जी हाँ जी Good morning.
Good morning, good morning. लो अभी तो स्टार्टिंग है इसकी, है ना papa जी?
हाँ जी हाँ जी हाँ।
तो क्या क्या करेंगे अब आप इसमें?
इसको बाइंड करूँगा,
अच्छा
उसके बाद फ़िलहाल तो बाइंड करूँगा।
अच्छा, इसको आप बाइंड करेंगे।
हाँ जी
वैसे ऑलमोस्ट डन नहीं है ना, इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे लग रहा है।
हाँ ऑलमोस्ट। मेहनत तो बहुत लगेगी, मेहनत तो
मेहनत लगेगी, तारे लगेगी इसमें। फूल कौन सा लगाएंगे आप इसमें?
इसमें पहले तो बनने दो।
अच्छा <laughs> पहले बनने देते हैं, अच्छा ठीक है।
हाँ जी हाँ जी, उसके बाद देखेंगे क्या लगता है इसमें।
<laughs> हम्म पाला त कंप्लीट छस है।
कर्मा चोंगा गोरगिल।
<laughs> आले या या त कर्म चोंगा गोरगिर रे।
हाँ हाँ डिक्स था डिक्स
या या खरी था डिक्सो है।
था डिक्स
<laughs> हाँ डिक्स डिक्स ओके या या पाला टशी दिले लब
टशी देले।
दे तने व्यूअर संगमला नंगमी यूट्यूब फैमिली गंगजला टशी दिले लदा दे तने दे तने
टशी देले छंगमा लोला यूट्यूब फैमिली।
संगमा लोला हो या हो या। <laughs> तो जब तक मेरे papa कुछ flower pot को रेडी कर लेते हैं तब तक मैं थोड़ा काम कर लेती हूँ, बिकॉज़ वो कह रहे हैं कि टाइम तो लगेगा ही मुझे। ये ढेर सारी लिंगड़ी जो है इसका हम आ, कुछ लिंगड़ी को सुखा के हम अचार बनाएंगे और थोड़ी सी लिंगड़ी अभी हम साफ़ करके इनको धो धो के फिर काटने के बाद इनकी हम अभी के लिए सब्जी बना लेंगे। तो मैं सबसे पहले इनके बाल निकाल रही हूँ।
बाल इसके साफ़ कर लेंगे हम तो ये खाने के लिए अच्छी होगी। तो अगर दोनों हाथ से साफ़ करेंगे तो ज़्यादा जल्दी होगी साफ़ ऑब्वियसली है। एंड एक हाथ से करूँगी तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ये कुछ लिंगड़ियाँ मैंने साफ़ करके रखी हुई यहाँ पे। अब बस इनको धोना है और इनको काट कर डायरेक्ट इनकी सब्ज़ी बनाएँगे। तो papa के पास जाते हैं वापस अभी कि papa ने कितनी प्रोग्रेस की हुई है। हो गया रेडी?
हाँ जी, ये हमारा हैंगिंग flower pot रेडी हो गया।
अच्छा तो ये है वो। अच्छा हो गया रेडी है ना?
हाँ जी, इसमें अब प्लांट करूँगा।
क्या लगाएँगे आप इसमें?
इसमें छोटी सी plantation लगाऊँगा।
छोटा सा प्लांट, छोटा सा फूल इसके बीच में लगाना पड़ेगा कहीं, है ना?
हाँ जी, छोटा सा। हाँ जी,
चलो ठीक है, ये रेडी हो गया आपका हैंगिंग flower pot.
flower pot
चलो ठीक है, तो अब कौन सा फूल लगाएँगे आप इसमें? इसमें आप marygold लगाएँगे।
marygold marygold.
marygold का flower, छोटा सा marygold flower उठाया आपने, सच में एकदम छोटा सा। थोड़ा सा और मिट्टी से ऊपर से दबाओ, है ना, ताकि जड़ टिकी रहे। अब इसको थोड़ा पानी देंगे ना papa जी,
पानी पानी देंगे थोड़ा सा।
थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें। फिर कुछ दिनों बाद ये वाला जो फूल है ये बहुत बड़ा हो जाएगा, है कि नहीं?
हाँ जी,
कब तक आता है marygold का वो फूल, कब तक लग जाता है?
marygold का ये वाला marygold तो लेट लगता है,
आज लगाया तो अच्छा लेट लगेगा,
अगस्त सितंबर में इसमें flower आ जाएँगे।
अगस्त सितंबर में इसमें flower आ जाएँगे। ठीक है जी।
इसको अब हैंग करूँगा जाके,
कौन सी जगह में?
हम्म, पीछे लगा दूँगा।
बैक साइड पे?
हाँ जी, बैक साइड पे।
चलो ठीक है, papa के साथ ही जाती हूँ मैं भी। आप सभी को मैं papa के साथ ही ले जाती हूँ, साथ साथ जाएँगे हम भी, ताकि हम देख सकें कि papa कहाँ पे हैंग कर रहे हैं इसको। यहाँ पे लगाएँगे।
हाँ जी, यहाँ हैंग करूँगा इसको।
ऊपर शायद चिड़िया अपना वो घोंसला भी बना रही है शायद। छोटी छोटी चिड़ियों को जाते हुए देख रही हूँ मैं इधर।
यहाँ पे लटकेगा ये बैठ के।
थोड़ा पानी दो तो बेटा।
ठीक है जी।
थोड़ा सा पानी दो।
एक ये papa ने लगाया हुआ पहले से, हैंगिंग flower. इसको मैंने शायद थोड़ा सा सुखा दिया है ना, ये लग रहा है थोड़ा थोड़ा सूख गया।
नहीं नहीं, चला हुआ है।
चला है?
हाँ जी।
यहाँ से थोड़ा थोड़ा लग रहा है कुछ। मैंने शायद इसको पानी ढंग से दिया नहीं है, क्योंकि बीच बीच में स्किप हो जाता था ना। इसके लिए लाते हैं हम पानी
पानी पानी।
गिलास में। हमारा छोटा सा छोटा सा फूल, hooka turned into DIY flower pot.
Flower pot.
Last time garden tour करवाया था, उस वक्त ये छोटे छोटे थे सारे। इस वक्त थोड़ी ग्रोथ हो गई इनकी, रोज़ पानी दे दे के। ग्रोथ आपको भी दिख रही है शायद, आप भी देख सकते हैं इसकी ग्रोथ। और यहाँ पे मैंने एक टमाटर का जो ये प्लांट है इसको मैंने सुखा दिया है। I don't know, पानी तो मैंने रोज़ दिया इसको, बट फिर भी ये सूख गया है। बाकी इन मिर्ची की मुझे कुछ ग्रोथ दिख नहीं रही है। ये तो मुझे सेम, बस ये एक दो सामने वाले इनका थोड़ा सा साइज़ बड़ा हुआ, बाकी इसका भी। और यहाँ पे भी थोड़ी सी ग्रोथ हुई है, सब्जी वाले इनमें थोड़ी ग्रोथ हुई है। ये है कद्दू, कद्दू, और ये है बैंगन। लास्ट टाइम ये लसा दिन जो खर लेन गोचू मिदा दी कद्दू गची प्लांट रे, दी कद्दू प्लांट रे यो, अनि दी बैंगन प्लांट रे, दी यहाँ बैंगन प्लांट रे। खसिंगे nga how mas how mas lasa pale nga las di कद्दू गची रे लस यो। कद्दू I mean summer squash in sir चिकशना, समर स्क्वैश, समर स्क्वैश का प्लांट। और ये प्लांट जो था ये बेचारा सूख गया, यहाँ सेंटर से सड़ने लग गया था तो papa ने निकाल दिया इसको। तो बाकी सब्जियों की ग्रोथ हुई है यहाँ पे, और फ्लावर्स की भी कुछ कुछ ग्रोथ हुई है। सब्जियाँ थोड़ी थोड़ी लंबी हो गई है, सब्जियाँ बड़ी हो गई है, और फूल भी थोड़े अच्छे से खिल रहे हैं रोज़ पानी मिलने के बाद, तो फूलों को भी अच्छे से खिलना ही है।
अभी रोज़ तो निकला नहीं है, शायद कुछ ही समय बाद इसमें रोज़ लग जाए। और यहाँ पे भी बहुत, इसकी भी बहुत अच्छी ग्रोथ हो चुकी थी, बट धनिया हमने यहाँ से निकाल दी है, लगभग धनिया यहाँ से निकाल दी है। काफ़ी बड़े हो गए थे धनिया वाला ये प्लांट, तो धनिया लगभग हमने निकाल ही दी है यहाँ की। लगभग ये वाला flower जो है खाली हो गया flower pot, क्योंकि जो सेंटर से बड़ा वाला वो फूल निकाल दिया था। यहाँ पे कुछ और लगाना पड़ेगा अभी। भी दिखाए थे लास्ट टाइम, तो कप में भी अब लग चुका है। इसमें I think बहुत सारी चीज़ें लगाई है, कुछ में खीरा लगाया हुआ है, कुछ में समर स्क्वैश का बीज लगाई हुई है, तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें लगाई है। पानी रोज़ देने के बाद इनकी भी काफ़ी ग्रोथ हो चुकी है। बाकी इन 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 प्लांट्स को देख के मुझे लगता है जैसे मैं देवदार के पेड़ के सामने खड़ी हूँ। ये देवदार की फीलिंग मुझे देते हैं पूरी पूरी। तो यहाँ से ये सूख गया थोड़ा सा, मैं ज़्यादा पानी देने की कोशिश कर रही हूँ आजकल इनको। और ऐसा लगता है जैसे ये पेड़ है, देवदार के पेड़ है, और इनको मैं ज़्यादा से ज़्यादा पानी दूंगी और इनको सूखने ना दूँ। तो वहाँ पे भी एक छोटा सा कद्दू, समर स्क्वैश, ये भी काफ़ी बड़ा हो गया है। कुछ समय बाद इनमें अभी सब्जियों में तो उगने लग जाएगा।